हेलो एवरीवन, मैं आशुतोष शुक्ला फिर से आ गया हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज का हमारा टॉपिक रहेगा active voice and passive voice. इसके पिछले लेक्चर में मैंने आपको active voice and passive voice बनाना तो सिखाया है, लेकिन कई लोगों को अभी पूरी तरीके से वो सही से समझ में नहीं आ रहा है। तो मैं आज आपको एक एक करके हर टेंस का Passive voice और Active voice पूरी तरीके से क्लियर करने वाला हूँ। तो एक और वीडियो देख लेने से आपका पूरा Active voice और Passive voice का चैप्टर बहुत ही अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो आइए हम लोग एक एक करके सारे Passive voice बनाना सीखते हैं। तो आइए आज सीखते हैं Passive voice में यूज़ होने वाले फार्मूले, कैसे हम Active voice को बिल्कुल Passive voice सही से बना सकते हैं। तो आज आपको एक एक करके मैं सारे टेंस का, सारे सेंटेंस और अच्छे से पूरी तरीके से क्लियर कर दूंगा। तो आइए हम लोग सबसे पहले सीखते हैं प्रेजेंट इंडिफिनिट। प्रेजेंट इंडिफिनिट में तीन सेंटेंस का Passive voice बनाना है आपको, अफर्मेटिव, निगेटिव और इंट्रोगेटिव। तो आप सबसे ज़्यादा तो पहले वाले सेंटेंस बहुत अच्छे से देखिएगा ताकि आगे वाले सेंटेंस आपको बहुत ही आसानी से समझ में आएंगे। तो आइए प्रेजेंट इंडिफिनिट का अफर्मेटिव सेंटेंस बनाना सीखते हैं। चलिए देखते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस। आपने अगर टेंस पढ़ा है तो आपको सारे टेंस का रूल बहुत अच्छे से पता होगा। तो आइए देख लेते हैं वो रूल। अगर अफर्मेटिव है प्रेजेंट इंडिफिनिट का तो रूल आने वाला है सबसे पहले सब्जेक्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी S I S plus object, ये रूल रहेगा। लेकिन Passive voice में आपको क्या करना है, ऑब्जेक्ट को पहले लिख देना है, उसके बाद जैसा ऑब्जेक्ट होगा वैसे ही आपको हेल्पिंग वर्ब सेलेक्ट करनी है, उसके बाद आप जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी उसको थर्ड फॉर्म बना देना है, प्लस बाई प्लस सब्जेक्ट, ये कर देना है आपको। चलिए पहला सेंटेंस भी देख लेते हैं। लिखा हुआ है ही सिंग्स अ सॉन्ग। इसको पहले वाले रूल से मैच करते हैं। देखिए सब्जेक्ट आया, आया हुआ है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई हुई है, एस आई एस में कोई एक लगा भी है, ऑब्जेक्ट आपका अ सॉन्ग दिया हुआ है। अगर आप इसको देख के नकल भी करते हैं तो आप Passive voice बहुत आसानी से बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं देखिए हमारे साथ। सबसे पहले क्या बोल रहा है लिखने के लिए, ऑब्जेक्ट। आपने ऑब्जेक्ट पहचाना, आपने ऑब्जेक्ट यहां पर लिख दिया अ सॉन्ग। इतना करने के बाद आपसे कह रहा है कि इसमें इज आर एम लगाइए। सॉन्ग कितने हैं, अ सॉन्ग मतलब एक गाना, एक गाना है तो क्या लगाना है यहां से आपको, इज। अ सॉन्ग इज, इतना कर लिया आपने। वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है। वर्ब क्या थी, सिंग्स। सिंग की थर्ड फॉर्म होती है sung, S U N G, sung. अब क्या कह रहा है, बाई लगा दीजिए, मैंने लगा दिया बाई। अब कह रहा है सब्जेक्ट लगा दीजिए। सब्जेक्ट क्या है आपका, ही। अगर ही इधर आएगा ऑब्जेक्ट बनेगा तो क्या हो जाएगा, हिम हो जाएगा। तो देखिए बिल्कुल आपको अफर्मेटिव का पहला वाला टाइप बहुत आसानी से समझ में आया है। ऐसे ही करके मैं एक एक करके आपको सारे टाइप समझाने वाला हूँ, तो एक बार ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर अगर आपको प्रॉब्लम हुई तो आगे भी आपको प्रॉब्लम बनती चली जाएगी। तो इसको एक बार फिर से देख लेते हैं। सब्जेक्ट को यहाँ पे लिखना है इसमें पैसिव में, और इसके ऑब्जेक्ट को यहाँ पे सब्जेक्ट बना देना है। जैसा आपका सब्जेक्ट बनेगा वैसे ही आपको तीनों में से एक हेल्पिंग वर्ब सेलेक्ट करनी है, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म बाई और आपका सब्जेक्ट जो होगा वो बन जाएगा। चलिए इसका निगेटिव सेंटेंस भी देख लेते हैं। देखते हैं निगेटिव सेंटेंस में आपका रूल क्या है। सब्जेक्ट डू डज आएगा, उसके बाद नॉट लगा होगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी और ऑब्जेक्ट आएगा, ठीक है। लेकिन Passive voice में आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद आपको helping verb is are am में से कोई एक सेलेक्ट करनी है, फिर नॉट लगाना है, वर्ब की थर्ड फॉर्म लिख देनी है, फिर बाई और फिर सब्जेक्ट, इतना कर देना है। चलिए देखते हैं बना के sentence. I do not write a letter, इसको मैच करते हैं। देखिए सब्जेक्ट आया, डू डज में से एक आ गया है, नॉट भी आया हुआ है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई हुई है, ऑब्जेक्ट आया हुआ है। इतना दिख रहा है आपको। इतना दिखने के बाद अब देखिए आप Passive voice बनाइए। अब सबसे पहले क्या लिखना है, ऑब्जेक्ट। आपका क्या है ऑब्जेक्ट, अ लेटर। आपने यहाँ पे लिख दिया अ लेटर। इतना करने के बाद आ लगा हुआ है, आप समझ गए यहाँ से इज लगाना है, अ लेटर इज। अब यहाँ से क्या लगाना है, नॉट लगा देना है। वर्ब की कौन सी फॉर्म लगानी है, थर्ड, तो रिटर्न हो गई थर्ड फॉर्म। इतना करने के बाद अब क्या लगाना है आपको, बाई, बाई लिख देना है। इसके बाद सब्जेक्ट क्या है आपका, आई। अब आई यहाँ पे आएगा तो क्या बन जाएगा, मी। ये मैंने आपको पिछली क्लास में बताया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो उसको प्लीज देख लीजिएगा ताकि आसानी से वीडियो पूरा समझ में आए आपको। अब क्या करना है आपको, इसके आगे इंट्रोगेटिव देखना है, तो चलिए इंट्रोगेटिव भी देख लेते हैं हम लोग। देखते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस का रूल कैसे क्या कह रहा है आपको। अगर आपका एक्टिव कुछ इसमें है तो आप Passive voice इस रूल में बनाएंगे। लिखा हुआ है डू डज, डू डज आना चाहिए, सब्जेक्ट ब्रैकेट में नॉट हो सकता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी और ऑब्जेक्ट आएगा। आपको Passive voice क्या करना है, हेल्पिंग वर्ब अगर पहले मिलती है तो आप हेल्पिंग वर्ब पहले ही लगाते हैं। ऑब्जेक्ट लगा दिया, ब्रैकेट में नॉट है, हमने भी ब्रैकेट में नॉट कर दिया, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो थर्ड फॉर्म कर दिया, यहाँ पर ऑब्जेक्ट है तो मैंने बाई सब्जेक्ट कर दिया। इतना करने के बाद आइए देखते हैं पहला सेंटेंस, दोनों में से एक मिल गया आपको, सब्जेक्ट मिल गया आपको, नहीं है छोड़ दीजिए, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ऑब्जेक्ट है। तो याद रखिएगा पहली बात तो ये है इंपॉर्टेंट कि Passive voice जो होती है वो ऑब्जेक्ट पे डिजर्व करती है। अगर ऑब्जेक्ट आपका है तभी आप Passive voice में बना सकते हैं। अब देखिए लिखा हुआ है डज मोहन ड्रिंक मिल्क, ठीक है, तो अब यहाँ से हेल्पिंग वर्ब इसके लिए आया है। अब आप किसके लिए लगाएंगे, मिल्क के लिए। तो मिल्क आपका कितना भी होगा वो सिंगुलर ही रहेगा, तो यहाँ से आपने लगा दिया इज। इतना किया आपने। अब यहाँ से क्या करना है आपको, ऑब्जेक्ट ले लेना है, ले लिया हमने।
Milk. Is milk not है इसमें? नहीं है, छोड़ दिया मैंने। वर्ब की third form drink, third form क्या है? Drunk, D R U N K, drunk. By लगा दिया मैंने। सब्जेक्ट क्या है आपका? मोहन। मोहन एक नाम है, चेंज नहीं होगा और ये मोहन लिख गया। लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा दिया। ये तरीका था टाइप वन का। टाइप टू भी देख लेते हैं। टाइप टू ये भी देख लेते हैं। टाइप टू क्या है कि इसका रूल क्या कहता है। सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड दिखेगा आपको, उसके बाद डू या डज दिख सकता है, सब्जेक्ट होगा, ब्रैकेट में नॉट भी आ सकता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी और ऑब्जेक्ट होगा। लास्ट में क्वेश्चन मार्क दिखेगा। अब आपको Passive voice कुछ यू रूल से करना है कि क्वेश्चन वर्ड लिख देना है, डू डज की जगह पे आपको इज एम आर लगा देना है, सब्जेक्ट जगह पे आपको इसका ऑब्जेक्ट लिख देना है, नॉट आए तो आप भी लगा दीजिएगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी आप थर्ड फॉर्म में कर दीजिएगा, यहाँ पे ऑब्जेक्ट है आप बाई सब्जेक्ट। जैसा कि आप लोग आमतौर पे एक दूसरे की नकल करते हैं, अगर कोई साइकिल अच्छी लाया तो आप उससे अच्छी लाने की कोशिश करते हैं, same to same passive voice में भी ऐसा ही कुछ है। अगर वो डू डज लगाता है तो आप इज एम आर लगाते हो, वो ऑब्जेक्ट लिखता है तो आप बाई लगा के अपना सब्जेक्ट लिखते हो, वो फर्स्ट फॉर्म लिखता है तो आप थर्ड फॉर्म लिखते हो, कुछ यूं ही बढ़ा के लिखना ही होता है इसमें। अब देखिए लिखा हुआ है why do you do this work, आपने इस रूल से इसको पा लिया, अब इसको Passive voice में चेंज करते हैं। देखिए आप खुद से जान गए होंगे कि कैसे चेंज हो सकता है। क्वेश्चन वर्ड आया, वाई आया, हाँ लिख दिया मैंने भी वाई। इज एम आर लिखा हुआ है, अब आपने डू डज में से इज एम आर सेलेक्ट करना है। कब आपका ऑब्जेक्ट क्या है, दिस वर्क, दिस वर्क जान गए तो आपने इज सेलेक्ट कर दिया, फिर दिस वर्क इतना कर लिया। अब देखिए ब्रैकेट में नॉट है क्या इसके पास, जब नहीं आया है तो आपने नहीं किया है। वर्क की third form do, third form क्या होती है, done. Why is this work done, फिर क्या लगाना है, बाई। सब्जेक्ट क्या है आपका, यू। यू चेंज नहीं होता है तो यू का यू लास्ट में क्वेश्चन मार्क। अब चेंज होता है लेकिन वो ऑब्जेक्ट ही यू ही होता है इसका, तो याद रखिएगा Passive voice जो होती है हमेशा ट्रांजिटिव वर्ब की बनती है। ट्रांजिटिव वर्ब वो वर्ब होते हैं जिनको करने के लिए किसी ऑब्जेक्ट की जरूरत पड़ती है, यानी इनट्रांजिटिव जो होते हैं वर्ब उनकी Passive voice नहीं बनती। आपने देखिए प्रेजेंट इंडिफिनिट का पूरा वो चैप्टर देखा है, अब आपको हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस के बारे में भी जल्दी से बता देते हैं। दूसरा टेंस है इसका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस। अब इसका अफर्मेटिव सेंटेंस देखते हैं हम। अफर्मेटिव सेंटेंस में आपको ऐसे Active voice मिलता है, यानी कि ट्रांसलेशन आप ऐसे करते हैं, सब्जेक्ट आता है, इज एम आर आता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी उसमें आई एन जी जुड़ा होगा और ऑब्जेक्ट लिखा होगा। लेकिन जब आप Passive voice बनाते हैं तो आप ऑब्जेक्ट पहले लिखते हैं, इज एम आर ही लिखा रहने देते हैं, लेकिन उसके बाद आपको बीइंग लगाना होता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म कर देनी है, फिर बाई लगा करके सब्जेक्ट अपना लिख देना है। ठीक है, देखते हैं लिखा हुआ है he is eating a mango. He is eating, सबसे पहले आपको क्या लिखना है, ऑब्जेक्ट। आपका ऑब्जेक्ट क्या है, आ मैंगो, आपने लिख दिया यहाँ से आ मैंगो।
इतना करने के बाद अब आपको यहाँ से तीनों में से एक सेलेक्ट करना है, तो बताइए आप क्या सेलेक्ट हो सकता है यहाँ से? इज. क्या? इज. अब यहाँ से क्या लगाना है आपको? बीइंग। आपने बीइंग लगा दिया, ठीक है। बीइंग लगाने के बाद वर्ब की कौन सी form? Third form, eaten, E A T E N, eaten, ठीक है। इतना कर दिया आपने। अब क्या लगाना है? बाई लगा दीजिए, अभी कुछ सोचना नहीं है आपको। सब्जेक्ट क्या है आपका? ही। जब ऑब्जेक्ट बनेगा तो क्या हो जाएगा? हिम। देखिए कितनी आसान तरीके से आपको Passive voice बनाना आ रहा है। इतना करने के बाद आप अपनी बुक से खुद से प्रैक्टिस करिएगा और आपको लगेगा कि हाँ अब हमें Passive voice बनाना बहुत ही आसानी से आ रहा है। चलिए इसका निगेटिव सेंटेंस भी देख लेते हैं। निगेटिव सेंटेंस रूल देख लेते हैं। सब्जेक्ट आएगा, इज एम आर हो सकता है, नॉट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी, ऑब्जेक्ट। आपको जब Passive voice बनाना है तो देखिए आपका रूल लिखा हुआ है कि ऑब्जेक्ट इज एम आर कर देना है, नॉट लगा देना है, बीइंग लगा देना है, वर्ब की थर्ड फॉर्म कर देनी है, बाई लगा करके सब्जेक्ट लिख देना है। पहला सेंटेंस देखा, देखिए आप कि we are not singing a song. चलिए बनाते हैं इसको। सबसे पहले आपको क्या लिखना है? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट है आपका अ सॉन्ग, ठीक है, अ सॉन्ग। इसके बाद इज एम आर में से सेलेक्ट कर लिया आपने इज, क्यों? क्योंकि सॉन्ग एक है। अब क्या लगाना है आपको? नॉट. इतना कर दिया। अब क्या लगाना है? बीइंग। बीइंग लगाने के बाद वर्ब की कौन सी form? Third form. Sing sang sung कर दिया मैंने। अब लगा दिया मैंने बाई, इतना कर दिया। सब्जेक्ट क्या है आपका? वी। वी जब ऑब्जेक्ट में आता है तो क्या होता है? अस। अगर ये वाली प्रॉब्लम अगर आपको हो रही है तो आप पहला वाला वीडियो Active voice और Passive voice का जरूर देखिएगा, उसमें ये टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर है। अगर आपको कहीं कोई प्रॉब्लम हो रही थी आप स्क्रीनशॉट भी लेते रहिए साथ साथ, ठीक है, ताकि आपको आसानी से बाद में भी समझ में आए। अब आगे इंट्रोगेटिव सेंटेंस देख लेते हैं हम लोग। चलिए देखते हैं इंट्रोगेटिव का टाइप वन। क्वेश्चन वर्ड जो होते हैं वो स्टार्ट में और बीच में आते हैं, उन्हीं में से टाइप वन का रूल है कि आपको इस रूल से आपको Active voice मिलेगा तो Passive voice इस रूल से बना देना है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका, क्योंकि बार बार समझाने से टाइम बहुत ज़्यादा हो रहा है और मैं नहीं चाहता हूँ कि आपका थोड़ा सा भी टाइम खराब हो। आप टाइम कम खराब करके ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने की कोशिश कीजिए। अब देखते हैं इसका Active voice क्या है। इज ही प्लकिंग फ्लावर्स। तो ध्यान से देखिए मैंने यहाँ पे फ्लावर्स कर दिया है ताकि आप कुछ अलग भी सेंटेंस बना सकें, ठीक है। तो सबसे पहले आपने हेल्पिंग वर्ब इज लग, लगाया हुआ है ही के लिए। अब आप भी इज एम आर में से कोई एक लगाने वाले ऑब्जेक्ट के लिए। आपका ऑब्जेक्ट है फ्लावर्स, फ्लावर्स कई सारे हैं तो यहाँ से आपने सेलेक्ट कर दिया आर। इतना करने के बाद ऑब्जेक्ट आपने लगा दिया फ्लावर्स, आर फ्लावर्स, इतना कर दिया। ब्रैकेट में नॉट है, कहीं है इसमें नहीं है, छोड़ दिया मैंने। बीइंग लगा देना है तो बीइंग लगा दिया मैंने।
वर्ब की कौन सी form? Third form. Third form क्या होती है? Plucked, P L U C K E D, plucked हो गई। अब आपको क्या लगाना है? बाई। इतना करने के बाद सब्जेक्ट क्या है आपका? ही। ही को अगर इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा? हिम। लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए। देखिए बहुत आसानी से समझ में आया आपको। चलिए इसका टाइप टू भी देख लेते हैं। देखते हैं टाइप टू क्या कहता है कि ये देखिए आपका एक्टिव का रूल लिखा हुआ है, ये पैसिव का रूल लिखा हुआ है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। अब आपको Active voice में पहला हम सेंटेंस बनाते हैं, इसमें लिखा हुआ है why are you not doing work, ठीक है। इस रूल के हिसाब से देखिए बिल्कुल वैसा ही दिख रहा है, क्वेश्चन वर्ड तीनों में से एक, सब्जेक्ट ब्रैकेट में नॉट इसमें आया भी है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एनजी ये भी है, ऑब्जेक्ट ये भी है। Passive voice तो इस रूल से बना देना है। चलिए बनाते हैं। लिखा हुआ है क्वेश्चन वर्ड, ठीक है, क्वेश्चन वर्ड आया है तो आपका क्वेश्चन वर्ड वाई लिख दिया आपने पहले यही, ठीक। इज आर एम कोई एक लगाना है किसके लिए? वर्क के लिए, तो आपने क्या लगाया? इज। इतना करने के बाद ऑब्जेक्ट है आपका वर्क, इतना कर लिया। अब ऑब्जेक्ट करने के बाद ब्रैकेट में नॉट है तो आप भी यहाँ पे लगा दीजिए क्योंकि आया हुआ एक्टिव में। अब आपको क्या लगाना है यहाँ से? बीइंग, ठीक है, बीइंग कर दिया। बीइंग करने के बाद वर्ब की कौन सी फॉर्म है? थर्ड फॉर्म, तो डूइंग यानी डू, डू की थर्ड फॉर्म डन। फिर आपको लगा देना है बाई, और आपका सब्जेक्ट है यू जो कि ऑब्जेक्ट में यू ही रहता है, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। इस तरीके से देखिए आपको प्रेजेंट के दो टेंस बहुत ही आसानी से Passive voice में चेंज करने आ गए हैं। अब आपको मैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस बताने वाला हूं। देखते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, ठीक है। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में एक आपको अच्छी बात यह रहेगी कि आपको यहाँ पे थर्ड फॉर्म पहले से लिखी मिल जाएगी, जो कि आपको ज़्यादा सोचनी नहीं पड़ेगी। देखिए इसमें अफर्मेटिव का रूल लिखा हुआ है, सब्जेक्ट हैज़ है, वर्ब की थर्ड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। Passive voice कैसे बनाना है? ऑब्जेक्ट लिख देना है, हैज़ हैव लिख देना है, प्लस बीन लगाना है, वर्ब की third form plus by plus subject. पहला सेंटेंस देखते हैं, he has done his work, ठीक है, he has done his work, तो आपको पहले क्या लिखना है? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट है आपका हिज वर्क। किसी भी ऑब्जेक्ट के साथ कोई भी पॉजिटिव अगर जुड़ा हुआ है तो वो उसी के साथ रहेगा, अदरवाइज फिर वो, वो जो ऑब्जेक्ट होगा वो इधर से उधर हो जाएगा। तो अब आपको हिज वर्क यहाँ पे पहला पूरा लिख देना है, हिज वर्क। इतना करने के बाद आप दोनों में से एक लगा लीजिए हैज, फिर उसके बाद लगाना है बीन, वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि पहले से लिखी हुई है, डन। अब इतना करने के बाद आप लगा दीजिए बाई, सब्जेक्ट क्या है आपका? ही, ही इधर आएगा तो क्या हो जाएगा? हिम, फुल स्टॉप। आपको अफर्मेटिव सेंटेंस बनाना आया तो आपको निगेटिव सेंटेंस भी बहुत ही आसानी से आ जाएगा। देखते हैं निगेटिव सेंटेंस का रूल क्या कहता है कि subject has have plus not verb की third form object. Passive voice का रूल आपका लिखा हुआ है। पहला सेंटेंस देखते हैं जल्दी से, I have not eaten my apple, ठीक है। सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिख देना है तो माई एप्पल लिख दिया मैंने।
इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ से नॉट लिख देना है, फिर आपको बीन लगा देना है। रूल देखते रहिए और करते रहिए, गलत नहीं होने वाला है। वर्ब की थर्ड फॉर्म पहले से आई हुई है, प्लस बाई। इतना करने के बाद अब आप आई को इधर लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा, मी। तो देखिए निगेटिव सेंटेंस भी आपको बहुत ही आसानी से आ गया है। अब आपको इंट्रोगेटिव सेंटेंस बताते हैं हम। देखते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस का रूल क्या कहता है। हैज हैव सब्जेक्ट ब्रैकेट में नॉट, वर्ब की third form object. Passive voice का रूल लिखा हुआ है आपके सामने, इसका इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। पहला सेंटेंस है हैज मोहन ड्रंक टी। अब देखिए इसको Passive voice में चेंज करते हैं। सबसे पहले आपको हैज हैव लगा देना है, किसके लिए, टी के लिए। आपने लगा दिया यहाँ से हैज। इसके बाद आपका ऑब्जेक्ट है टी, इतना कर दिया। उसके बाद ब्रैकेट में नॉट है, आया नहीं है तो आपने छोड़ दिया। उसके बाद आपको लगाना है बीन। इतना करने के बाद वर्ब की कौन सी फॉर्म है, थर्ड फॉर्म, तो आपने यहाँ ड्रंक लिख दिया क्योंकि पहले से लिखी हुई है। बाई लगाने के बाद आपको क्या करना है, सब्जेक्ट आपका मोहन था जो कि आपने ऐसे ही मोहन लिख दिया हुआ, लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा दिया। चलिए इसका टाइप टू भी देख लेते हैं। टाइप टू का रूल देखिए लिखा हुआ है question word has have subject bracket में नॉट आएगा, उसके बाद आपको थर्ड फॉर्म दिखेगी और ऑब्जेक्ट दिखेगा। आपको Passive voice इस रूल से बना देना है। पहला सेंटेंस देख लेते हैं, Why has Geeta not done her work. ठीक है, तो आप Passive voice सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड लिख के बनाते हैं, तो लिख दिया मैंने क्वेश्चन वर्ड। हैज हैव में से कोई एक लगाना है, हर वर्क लिखा हुआ है, यहाँ से लगाएंगे हैज। अब आपको ऑब्जेक्ट लगा देना है हर वर्क। इसके बाद नॉट है तो हाँ आया भी है तो मैंने लिख दिया। फिर बीन लगा देना है आपको। वर्ब की थर्ड फॉर्म डन लिखी हुई है। अब क्या लगा देना है, बाई लगा देना है। सब्जेक्ट क्या है आपका, गीता, नाम है तो चेंज नहीं होगा। लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा दिया। इतना देखते हैं आगे कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस में अफर्मेटिव सेंटेंस का रूल। अगर अफर्मेटिव सेंटेंस में आप Passive voice बनाते हैं तो कुछ ऐसे रूल से आपको Active voice दिखेगा। सब्जेक्ट आएगा, वर्ब की सेकेंड फॉर्म लिखी होगी और ऑब्जेक्ट आएगा। उसके बाद अगर आप Passive voice बना रहे हैं तो आप ऑब्जेक्ट को पहले लिख करके ऑब्जेक्ट प्लस वॉज या वर लगाना है, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म कर देनी है, प्लस बाई प्लस सब्जेक्ट। इतना करने के बाद अब देख बस यही करना है। उस देखते हैं इसका पहला सेंटेंस लिखा हुआ है ही रोट आ लेटर। देखिए सब्जेक्ट आया है, सेकेंड फॉर्म आई है, ऑब्जेक्ट आया है। आप Passive voice में चेंज कर रहे हैं तो क्या होगा, सबसे पहले ऑब्जेक्ट आपने यहाँ लिख दिया आ लेटर। इतना करने के बाद अब यहाँ से आपको वॉज या वर लगाना है, तो आपको पता है कि ये सिंगुलर है तो आपने यहाँ से लगा लिया वॉज। इतना करने के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो वर्ब को थर्ड फॉर्म में लिख देना है।
रिटन, उसके बाद आपको यहाँ से बाई लगा देना है, बाई, और ही ऑब्जेक्ट में आएगा तो हिम, फुल स्टॉप। देखिए अफर्मेटिव सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट का वो भी बहुत इजी है। अब इसका निगेटिव सेंटेंस भी देख लेते हैं। देखते हैं निगेटिव सेंटेंस क्या कह रहा है रूल इसका। अफर आपको अगर एक्टिव आएगा तो वो कुछ ऐसे रूल से आएगा, सब्जेक्ट आएगा प्लस डिड लिखा होगा, फिर नॉट होगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी और ऑब्जेक्ट होगा। डिड में आप कभी कंफ्यूज ना होइएगा, अगर डिड के बाद नॉट है तभी वो निगेटिव होगा, अदरवाइज कभी यहाँ पर भी आपको अफर्मेटिव में डिड दिख जाए तो उसके बाद अगर ऑब्जेक्ट लिखा है तो वो आपकी वर्ब होगी, तो ध्यान रखिएगा इस बात का। अब आपको Passive voice देखिए रूल लिखा हुआ है, object was were plus not, verb की third form plus by plus subject, last में फुल स्टॉप। ठीक है, अब अगर आप इधर देखते हैं एक्टिव को तो Geeta did not cook food. अब इसको पैसिव में चेंज करते हैं तो सबसे पहले फूड लिखेंगे। इतना करने के बाद आप यहाँ से वॉज लगा सकते हैं। अब यहाँ से आपको नॉट लगाना है, देख के करते रहिए। वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो कुक की थर्ड फॉर्म क्या होती है, कुक में ही ईडी जोड़ दीजिए, कुकड हो जाएगा। अब यहाँ से बाई लगा देना है। सब्जेक्ट क्या है आपका, गीता, तो गीता एक नाम है जो कि चेंज नहीं होने वाला, फुल स्टॉप। ये आपका एक Passive voice ये भी बन गया। अब इंट्रोगेटिव का भी देख लेते हैं जल्दी से। देखते हैं इंट्रोगेटिव का रूल क्या कह रहा है आपसे। एक्टिव में कुछ ऐसे दिखने वाला है, हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होकर के लास्ट में क्वेश्चन मार्क दिखेगा, लेकिन Passive voice में आपको कुछ ऐसे रूल से बना देना है। तो अगर देख देख के भी करते हैं तो देखिए करते हैं, सबसे पहले वॉज या वर लगाया उसने, किसके लिए, ऑब्जेक्ट के लिए। आपका ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, हर वर्क, वर्क के लिए आप क्या लगा सकते हैं, वॉज। अब आपका ऑब्जेक्ट लिखना है तो ऑब्जेक्ट क्या है आपका, हर वर्क। इतना करने के बाद ब्रैकेट में नॉट है, इसके पास है नहीं है, छोड़ दिया मैंने। वर्ब की थर्ड फॉर्म, डू को थर्ड फॉर्म में कर देते हैं, डन। उसके बाद आपको बाई लगा देना है और प्लस सब्जेक्ट क्या है आपका, सी, सी को इधर चेंज करेंगे तो हर, लास्ट में क्वेश्चन मार्क। इतना कर दिया। अब ये देखिए टाइप वन आप आसानी से कंप्लीट कर लिए हैं, टाइप टू भी देख लीजिए। देखते हैं टाइप टू का रूल। सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड दिखेगा, फिर डिड दिखेगा, सब्जेक्ट आएगा, ब्रैकेट में नॉट आ सकता है, वर्ब की first form plus object, last में क्वेश्चन मार्क। Passive voice कुछ यू बनाना है आपको, क्वेश्चन वर्ड को क्वेश्चन वर्ड ही बना देना है, डिड की जगह पे वॉज या वर कर देना है, सब्जेक्ट की जगह पे आपको ऑब्जेक्ट कर देना है। सॉरी मैंने यहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं लिखा है। उसके बाद ब्रैकेट में नॉट रखिएगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, थर्ड फॉर्म कर दीजिएगा, ऑब्जेक्ट को बाई सब्जेक्ट कर देना है। अब देखिए लिखा हुआ है why did you not do my work. अब इसको पैसिव में चेंज करते हैं तो वाई आया क्वेश्चन वर्ड लिख दिया मैंने, वॉज या वर तो किसके लिए लगाना है, ऑब्जेक्ट के लिए। ऑब्जेक्ट मेरा है माई वर्क, तो यहाँ से आया वॉज। अब आपका ऑब्जेक्ट है माई वर्क, ब्रैकेट में नॉट यहाँ पे आया भी है, आपने लगा दिया, ठीक है। वर्ब की थर्ड फॉर्म, डू को थर्ड फॉर्म में करेंगे तो क्या हो जाएगा, डन। आपको फिर लगा देना है बाई। सब्जेक्ट आपका है यू, जो कि ऑब्जेक्ट भी यू ही होता है लास्ट में क्वेश्चन मार्क। ये आपका कंप्लीट पास्ट इंडेफिनिट। अब आगे देखते हैं पास्ट कॉन्टिन्यूअस। आइए देखते हैं पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस, इसका अफर्मेटिव सेंटेंस क्या है। सबसे पहले एक्टिव जो होगा उसका रूल होगा सब्जेक्ट प्लस वॉज या वर होगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, उसमें आईएनजी जुड़ा होगा और ऑब्जेक्ट लिखा होगा, ठीक है। अब अगर Passive voice आपको बनाना है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ऑब्जेक्ट प्लस वॉज या वर प्लस बीइंग प्लस वर्ब की third form plus by plus subject, ऐसे कर देना है। अब पहला एक्टिव देखिए, इसका लिखा हुआ है रोहन वॉज प्लेइंग फुटबॉल, ठीक है। अब इसको पैसिव में चेंज करते हैं। सबसे पहले ऑब्जेक्ट लीजिए इसका फुटबॉल। इतना करने के बाद आपको यहाँ से वॉज या वर लेना है, वॉज ले लिया। अब क्या लगाना है, बीइंग, बीइंग कर दिया। बीइंग करने के बाद वर्ब की कौन सी फॉर्म, थर्ड फॉर्म। देखिए यहाँ पे आईएनजी फॉर्म आई थी, आपको थर्ड फॉर्म करना है तो आप प्ले को प्लेड कर दीजिए, क्योंकि थर्ड फॉर्म इसकी प्लेड होती है, ठीक। इतना करने के बाद अब आपको क्या लगा देना है, बाई। उसके बाद आपका सब्जेक्ट क्या था, रोहन, एक नाम है जो चेंज नहीं होने वाला। ये इस तरीके से आपको अफर्मेटिव का Passive voice चेंज कर देना है। चलिए निगेटिव का भी देख लेते हैं जल्दी से। देखिए लिखा हुआ है निगेटिव सेंटेंस। अब इसमें एक्टिव का रूल आपको ऐसे दिखाई देगा, सब्जेक्ट आएगा, वॉज या वर हो सकता है, उसके बाद नॉट आ सकता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी दिखेगा और ऑब्जेक्ट लिखा होगा। आप जब Passive voice में चेंज करेंगे तो आपको क्या सबसे पहले लिखना है, ऑब्जेक्ट लिखना है, फिर वॉज या वर लगाना है, प्लस नॉट लगा देना है, प्लस बीइंग लगाना है, वर्ब की third form plus by plus subject, last में फुल स्टॉप। ठीक, पहला सेंटेंस देखते हैं, इसका बनाना सीखते हैं हम लोग। He was reading a book, ठीक है, ये आपका सब्जेक्ट हो गया, ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब हो गई, ये हेल्पिंग वर्ब हो गई। सबसे पहले क्या लिखना है आपको, ऑब्जेक्ट लिखना है। आपका ऑब्जेक्ट क्या है, अ बुक, लिख दिया आपने अ बुक। अब अ बुक के साथ आपको हेल्पिंग वर्ब क्या लगानी है, वॉज। उसके बाद क्या लगाना है, नॉट. अब लगाना है नॉट। इसके बाद आपको लगाना है नॉट, लगा दिया आपने, अ बुक वॉज नॉट। अब क्या करना है, बीइंग लगाना है।
इतना करने के बाद अब थर्ड फॉर्म में वर्ब को लिखना है। रीड की थर्ड फॉर्म रीड ही होती है, प्लस बाई लगा देना है, यानी बाई लगाने के बाद अब आपको सब्जेक्ट क्या करना है, हिम, और लास्ट में फुल स्टॉप लगा देना है। अब देखते हैं आगे इंट्रोगेटिव का। देखते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस में एक्टिव का rule was were plus subject, bracket में नॉट हो सकता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, उसमें आईएनजी जुड़ा होगा और ऑब्जेक्ट होगा, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क दिखेगा। Passive voice का रूल भी देख लीजिए। अब देखते हैं इसका पहला सेंटेंस क्या कह रहा है, were you writing a letter. अब यहाँ से आपको हेल्पिंग वर्ब दिखी और आप पैसिव में भी बोल रहा है कि हेल्पिंग वर्ब भी पहले लगा दीजिए। चलिए अगर हम आपका ऑब्जेक्ट दिखाते हैं तो आप इसके हिसाब से कौन सी हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे, वॉज। वॉज के बाद आपका ऑब्जेक्ट क्या है, अ लेटर। इतना कर देने के बाद अब ब्रैकेट में नॉट है लेकिन यहाँ पे आया नहीं है तो छोड़ दिया हमने। अब क्या लगाना है, बीइंग, बीइंग कर देना है। उसके बाद वर्ब की कौन सी फॉर्म, थर्ड फॉर्म, तो थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी, written, W R I double T E N, written. अब क्या लगाना है, बाई। सब्जेक्ट क्या है आपका, यू, जो कि ऑब्जेक्ट क्या बनता है, यू, लास्ट में क्वेश्चन मार्क। आसानी से समझ में आया होगा। चलिए टाइप टू भी देख लेते हैं। टाइप टू के रूल को देखते हैं। टाइप टू का रूल क्या कहता है, सबसे स्टार्टिंग में आपको क्वेश्चन वर्ड दिखाई देता है, बाकी पीछे का जैसा रूल है वो same to same type one के जैसा होता है। देख लीजिए उसको ध्यान से। अब आपको पहला सेंटेंस बनाना सिखाते हैं। लिखा हुआ है why were they doing work, ठीक है, वाई आया है, आपने क्वेश्चन वर्ड पहले लिख दिया है, आपने भी लिख दिया। इतना करने के बाद आपको हेल्पिंग वर्ब लगानी है। हेल्पिंग वर्ब आपकी है वर्क, वर्क कितना भी होता है सिंगुलर माना जाता है, वॉज लगा लिया आपने। ऑब्जेक्ट क्या है आपका, वर्क। इतना कर दिया। इतना करने के बाद ब्रैकेट में नॉट है लेकिन आया नहीं है, छोड़ देते हैं। बीइंग लगा देना है। फिर से आगे देखते हैं, बीइंग के बाद आपको कह रहा है थर्ड फॉर्म लगाइए वर्ब की, तो थर्ड फॉर्म क्या हो गई, डन, ठीक है। अब आपको क्या लगाना है, यहाँ से बाई, बाई लगा देने के बाद अब आपको सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट आपका था दे, दे को अगर हम ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो क्या हो जाता है, देम, लास्ट में क्वेश्चन मार्क। ये जो प्रोनाउंस होते हैं इनको चेंज करना आपको अगर नहीं आता है तो फिर ये गलतियां कर देंगे आप। तो इसके लिए आप इसका पहला वाला वीडियो जरूर अच्छे से देखिएगा, उसके बाद ही आपको बहुत ही आसानी से समझ में आएगा। तो इस तरीके से आपका पास्ट कॉन्टिन्यूअस भी कंप्लीट होता है। अब आगे हम आपको पास्ट परफेक्ट टेंस बताते हैं। देखते हैं लिखा हुआ पास्ट परफेक्ट टेंस। अगर पास्ट परफेक्ट टेंस के अफर्मेटिव के एक्टिव का रूल देखते हैं तो क्या होगा, सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद आपको हैड दिखेगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी होगी और ऑब्जेक्ट लिखा होगा। इसमें अगर आप Passive voice चेंज करना चाहते हैं तो कैसे चेंज करेंगे, ऑब्जेक्ट हैड प्लस बीन लगाना है। आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म पहले से मिलेगी, आप यहाँ पे थर्ड फॉर्म ही लगाने हैं, प्लस बाई प्लस सब्जेक्ट। पहला सेंटेंस देख लीजिए, I had written my letter. अब इसको हम Passive voice में चेंज करते हैं। सबसे पहले आपको क्या लिख, लिख देना है, ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट है आपका माई लेटर। इतना करने के बाद अब आपको हेल्पिंग वर्ब लगानी है हैड बीन, क्योंकि इसमें एक अच्छी बात होती है कि आपको सब्जेक्ट नहीं देखना है, क्योंकि इस दोनों के साथ चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल आपको हैड लगाना। तो हैड बीन हो गया। वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि पहले से लिखी है मैंने लिख दी। इतना करने के बाद अब आप क्या लगाएंगे, बाई, मैंने बाई लगा दिया, ठीक है। अब आपका सब्जेक्ट क्या था, आई। आई इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, मी, लास्ट में फुल स्टॉप। देखिए बहुत आसानी से आपको अफर्मेटिव सेंटेंस समझ में आया। आगे ले, देख लेते हैं निगेटिव सेंटेंस। देखते हैं निगेटिव सेंटेंस का रूल। सबसे पहले अफर्मेटिव का, सॉरी अफर्मेटिव का देख लिया, अब हमने निगेटिव का देखने के बाद अब हम निगेटिव के एक्टिव का रूल देखते हैं। Subject had plus not, verb की third form plus object. Passive का रूल देख लीजिए, ऑब्जेक्ट आना है, had plus not plus been, verb की third form plus by plus subject. अब अगर हम इसके पहले सेंटेंस को बनाना सीखते हैं तो कैसे सेंटेंस है, देखिए सेंटेंस बिल्कुल रूल से मैच कर रहा है। सब्जेक्ट आया, helping verb, not, third form, object आपका द ताजमहल, ठीक। अब आपको सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिखना है तो आपने ऑब्जेक्ट लिख दिया है द ताजमहल। इतना करने के बाद अब आपको यहाँ से हैड लगाना है, हैड लगा दिया। अब यहाँ से नॉट लगा देना है, अब यहाँ से बीन लगा देना है। देख देख के करते रहे, बिल्कुल सही होगा। बीन वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब कौन सी थी, सीन, सी सा सीन, यानी देखने की थर्ड फॉर्म सीन हो गई, ठीक है। अब यहाँ से आपने क्या लगा दिया, बाई। अब आपका सब्जेक्ट क्या था, ही, तो यहाँ पे क्या बन गया, हिम, लास्ट में फुल स्टॉप। आसानी से निगेटिव सेंटेंस भी आ गया। अब आगे हम आपको इंट्रोगेटिव सेंटेंस बताते हैं। चलिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस में अफर्म, इंट्रोगेटिव सेंटेंस में एक्टिव और पैसिव का रूल देख लेते हैं। अब अगर इसका पहला सेंटेंस देखते हैं तो लिखा हुआ हैड सी ईटन फूड। अब इससे आपको फार्मूले से Passive voice बना देनी है। हैड लगा देना सबसे पहले, प्लस ऑब्जेक्ट है आपका फूड। अब ब्रैकेट में नॉट आया नहीं है, छोड़ देते हैं। अब आपको बीन लगा देना है। वर्ब की थर्ड फॉर्म पहले से लिखी हुई है, अब लगा देना है आपको बाई। सब्जेक्ट आपका था सी, जो कि यहाँ पे आकर के हर बन गया, लास्ट में क्वेश्चन मार्क कर देना है। बहुत ही आसानी से ये भी आ गया है। टाइप टू को भी दे ले, देख लेते हैं।
देखते हैं टाइप टू। टाइप टू में आपको सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड मिल जाएगा, बाकी रूल आपके टाइप वन जैसा ही रहता है। पहला सेंटेंस लिखा हुआ है why had you not done this work. ठीक, अब सबसे पहले आपको क्वेश्चन वर्ड लिख देना है, लिख दिया आपने। इतना करने के बाद अब आपको हैड लगा देना है, हैड लगा दिया आपने। उसके बाद ऑब्जेक्ट क्या है आपका, दिस वर्क, दिस वर्क लिख देना है। इतना करने के बाद अब ब्रैकेट में देखिए नॉट आया है और इसमें सेंटेंस में एक्टिव में है भी, तो आपने यहाँ पर नॉट भी लगा दिया। अब आपको क्या लगाना है, बीन लगा देना है। उसके बाद थर्ड फॉर्म में वर्ब जो कि पहले से लिखी हुई है लिख दिया आपने। फिर आपको बाई लगा देना है और आपका सब्जेक्ट था यू, जो कि ऑब्जेक्ट में यू ही रहता है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क। इस तरीके से आपका पास्ट परफेक्ट टेंस भी बहुत ही आसानी से कंप्लीट हुआ है। अब हम आपको फ्यूचर इंडिफिनिट के बारे में बताने वाले हैं। लिखा हुआ है फ्यूचर इंडिफिनिट टेंस। अगर इसके अफर्मेटिव के एक्टिव की बात करते हैं तो आपको सब्जेक्ट दिखाई देगा, उसके बाद विल या शैल में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब दिखेगी, वर्ब आपकी फर्स्ट फॉर्म में लिखी होगी और ऑब्जेक्ट लिखा होगा। उसके बाद अगर आप Passive voice चेंज कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको ऑब्जेक्ट लिख देना है, विल या शैल में से कोई एक लगा देना है, प्लस बी लगाना है आपको स्पेशल ध्यान रखिएगा बी का। वर्ब की third form plus by plus subject, बाकी सेंटेंस के तरीके से ही है। पहला इसका सेंटेंस देख लीजिए, he will sing a song. ठीक है, अगर आप सबसे पहले क्या लिखेंगे, ऑब्जेक्ट, आपका ऑब्जेक्ट है अ सॉन्ग, अ सॉन्ग इतना लिख दिया आपने। इसके बाद आपको विल या शैल में से कोई एक सेलेक्ट करना है, तो इतना आपको पता होगा कि आई वी के साथ शैल लगाते हैं, बाकी के साथ विल लगाते हैं। अ सॉन्ग यहाँ पे क्या कर दिया आपने, विल। इसके बाद आपको यहाँ से लगाना है बी, बी लगा दिया। उसके बाद आपको वर्ब थर्ड फॉर्म में लिखनी है sing sang sung, third form sung हो गई, प्लस बाई बाई लगा दिया। उसके बाद आपका सब्जेक्ट क्या था, ही, जो कि ऑब्जेक्ट में हिम बन गया। फुल स्टॉप, आपका सेंटेंस कंप्लीट। समझ में आया? चलिए निगेटिव सेंटेंस भी जल्दी से देखते हैं। देखते हैं निगेटिव सेंटेंस। एक्टिव का रूल है subject will shall plus not plus verb की first form plus object. Passive voice का रूल भी बिल्कुल ऐसा ही है, object will shall plus not plus be plus verb की third form plus by plus subject. पहला सेंटेंस है इसका, I shall not eat mango. ठीक है, इसको पैसिव में चेंज करते हैं। सबसे पहले ऑब्जेक्ट लिख देना है, तो मैंगो लिख दिया आपने। मैंगो लिखने के बाद आपको विल लगा देना है, क्योंकि ये आई तो है नहीं, यहाँ पे आपका सब्जेक्ट मैंगो हो गया, तो आपने यहाँ इसके लिए विल लगा दिया। अब यहाँ से आपको नॉट लगा देना है, प्लस बी लगा देना है, वर्ब की third form eat ate eaten, इतना कर दिया। अब यहाँ से फिर बाई लगा देते हैं, सब्जेक्ट आपका था आई, जो कि ऑब्जेक्ट में मी बन जाता है। इस तरीके से आप निगेटिव सेंटेंस भी बहुत आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। अब इसका इंट्रोगेटिव सेंटेंस भी देख, देख लेते हैं जल्दी से।
आइए देखते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस का टाइप वन का रूल। सबसे पहले आपको हेल्पिंग वर्ब दिखेगी, लास्ट में क्वेश्चन मार्क दिखेगा। बाकी रूल कुछ वैसा ही है जैसे हर टेंस में होता है। अब देखिए इसका पहला सेंटेंस लिखा हुआ है will you sing a song, ठीक है। अगर हम इसके पैसिव की बात करते हैं तो सबसे पहले आपको विल या सेल लगा देना है। तो देखिए यहाँ कोई आई मी तो लिखा नहीं, जो कि आप यहाँ पे सेल करेंगे, तो सॉन्ग लिखा हुआ है, आपने यहाँ से विल लगा दिया। विल लगाने के बाद ऑब्जेक्ट है आपका आ सॉन्ग, आपने आ सॉन्ग लिख दिया। उसके बाद नॉट नहीं आया, छोड़ दिया। अब आपने लगा दिया बी, वर्ब की थर्ड फॉर्म संग हो गई प्लस बाई। उसके बाद आपका सब्जेक्ट क्या था, यू, जो कि ऑब्जेक्ट भी यू ही रहेगा और लास्ट में क्वेश्चन मार्क बना दिया। अब इतना करने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आप इनके जितने भी रूल्स हैं उनको एक कॉपी में मेंटेन कर लीजिए ताकि आपको कभी भी दिक्कत ना हो। उसके बाद आप कभी भी अगर प्रॉब्लम में आ रहे हैं तो या तो इस वीडियो को दोबारा देख लीजिए या फिर अपना बनाया हुआ नोट्स देख लीजिए, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। अब देखते हैं इसके बाद टाइप टू को। टाइप टू का रूल भी बिल्कुल टाइप वन के रूल जैसा है, बस आपको आगे स्टार्टिंग में क्वेश्चन वर्ड दिख जाता है, ठीक है। अब अगर इसके पहले सेंटेंस की बात करते हैं, कोई भी सेंटेंस लेते, लेते हैं, जैसे लिख लिया मैंने why will he do work, last में क्वेश्चन मार्क। अब देखिए why will he do work बिल्कुल रूल से मैच कर रहा है। अगर हम इसको पैसिव में चेंज करेंगे, सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड, तो मैंने क्वेश्चन वर्ड लिख दिया। विल या सेल में से कोई एक लगाना है तो आपने वर्क के लिए विल लगा दिया। ऑब्जेक्ट है आपका वर्क, आपने वर्क लगा दिया। नॉट आया नहीं, आपको बी लगा देना है। वर्ब की थर्ड फॉर्म डू को थर्ड फॉर्म में कर देंगे, डन हो जाएगा। बाई लगा देंगे। सब्जेक्ट है आपका ही, जो कि यहाँ पे आकर के हिम हो जाएगा। लास्ट में क्वेश्चन मार्क कर देना है। ऐसे ही बनाते रहते हैं सारे Passive voice को। अब अब आपको बताने वाले हैं फ्यूचर परफेक्ट के बारे में, क्योंकि फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस का Passive voice नहीं बनता है, तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस के बारे में देख लेते हैं। फ्यूचर परफेक्ट टेंस अफर्मेटिव का सेंटेंस है, तो अफर्मेटिव में एक्टिव का रूल देख लीजिए। सब्जेक्ट आएगा, विल या सेल में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब होगी, उसके बाद हैव लिखा होगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी और ऑब्जेक्ट होगा। Passive voice की बात करें, सबसे पहले आपको ऑब्जेक्ट लिखना है, विल या सेल में से कोई एक लगा करके हैव बीन भी लगाना है, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देनी है, प्लस बाई प्लस सब्जेक्ट। पहला सेंटेंस देखते हैं, he will have sung a song, इतना ठीक है। अब इसके पैसिव की बात करते हैं, सबसे पहले ऑब्जेक्ट लगाना है। ऑब्जेक्ट है आपका सॉन्ग, आपने यहाँ लगा दिया आ सॉन्ग। फिर उसके बाद विल लगा देंगे, क्यों? क्योंकि आई भी तो है नहीं, तो इसलिए आपने विल लगा दिया। इतना करने के बाद आपने यहाँ से लगाया हैव बीन, वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि पहले से लिखी हुई है, बाई लगा देना है। इतना करने के बाद सब्जेक्ट है आपका ही, यहाँ अगर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा हिम, लास्ट में फुल स्टॉप। समझ में आया? हाँ, समझ में आ रहा होगा। अब देखते हैं निगेटिव सेंटेंस। निगेटिव सेंटेंस अगर इसके रूल की बात करते हैं तो आप इस बात में बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि जो हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट होगा वो विल और सेल के बाद ही लगाना रहेगा। आप हैव के या बीन के बाद इधर उधर मत करिएगा। बाकी रूल अफर्मेटिव के जैसे ही है, देख लीजिएगा, या फिर स्क्रीनशॉट लेकर के आप इसको अपनी कॉपी में भी लिख लीजिएगा। पहला सेंटेंस देखते हैं, I shall not have done my work. ठीक है, अगर हम इसमें सबसे पहले लिखते हैं ऑब्जेक्ट, तो आपका ऑब्जेक्ट हो गया माई वर्क। इतना करने के बाद आप विल या सेल में से आपने विल लगा लिया। अब अभी कंफ्यूजन ये मत करिएगा कि माई है तो आपने सेल करना है, ऐसा कुछ नहीं है। आपका ऑब्जेक्ट है वर्क, माई इसका केवल पॉजिटिव आया हुआ है। ठीक है, तो विल लगाने के बाद अब आपने यहाँ से नॉट लगा दिया, फिर आपको हैव लगाना है, फिर आपको बीन लगा देना है, वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि पहले से लिखी हुई है। अब इतना करने के बाद बाई लिख देना है। सब्जेक्ट आपका था आई, जो कि ऑब्जेक्ट बनेगा के मी। ऐसे ही कंप्लीट हो गया निगेटिव सेंटेंस। अब देखते हैं interrogative sentence. Interrogative sentence type one का रूल देख लीजिए आप। विल सेल से स्टार्ट होकर के लास्ट में क्वेश्चन मार्क तक जाना है और आप Passive voice का भी रूल देख लीजिएगा। अगर हम पहले सेंटेंस की बात करते हैं तो लिखा हुआ है will you have written a letter. सबसे पहले आपको विल या सेल लगाना है, तो अ लेटर है तो आपने यहाँ पे विल लगा लिया। इतना करने के बाद अब आपका ऑब्जेक्ट है अ लेटर, ब्रैकेट में नॉट है लेकिन अब आपके पास है नहीं तो छोड़ दिया आपने। हैव बीन लगाना है आपको पूरा, हैव बीन, वर्ब की third form written plus by लगा देना है, यानी बाई लगाने के बाद अब आपका सब्जेक्ट था यू, जो कि ऑब्जेक्ट भी यू ही रहेगा, लास्ट में क्वेश्चन मार्क। अब आपको बताते हैं टाइप टू के बारे में। देखते हैं टाइप टू के बारे में। रूल पूरा टाइप वन जैसा ही है, केवल स्टार्टिंग में आपको क्वेश्चन वर्ड दिख जाएगा, बाकी कहीं कोई चेंज नहीं करना है। पहला सेंटेंस देखते हैं, why will Geeta not have cooked food. ठीक है, सबसे पहले आपको क्वेश्चन वर्ड लगा देना है, उसके बाद विल या सेल। देखिए फूड के लिए आपने क्या लगाया, विल। उसके बाद ऑब्जेक्ट क्या था, फूड, ब्रैकेट में नॉट आया भी है, आपने लगा भी दिया। हैव बीन लगा देना है पूरा। इतना करने के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि पहले से लिखी हुई है प्लस बाई, बाई लगाने के बाद अब आपका सब्जेक्ट था गीता, आपने लिख दिया गीता, लास्ट में क्वेश्चन मार्क। इस तरीके से आप पूरे Active voice और Passive voice के सारे रूल को देख चुके हैं और आपको बनाने भी आगे होंगे। अब आपको बुक से कई सारे Active voice Passive voice करने हैं ताकि आपको ये चैप्टर पूरी तरीके से अच्छे से क्लियर हो सके। तो इस क्लास के लिए थैंक यू।